जय हिंद भाई लोग, गुड मॉर्निंग भाई लोग। Army ordinance crop की तरफ से एक रिक्रूटमेंट निकला है जिसको शॉर्ट में कहते हैं ए ओ सी, ठीक है। काफ़ी सारा पोस्ट है इसमें, तो ये डिटेल में बात करते हैं कि ये वैकेंसी क्या है, किसके बारे में है, ठीक है, और इसमें क्राइटेरिया क्या है, कैसे हम लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो पहले जानते हैं Army ordinance crop होता क्या है। भाई लोग, Army ordinance crop ये होता है कि आर्मी मतलब डिफेंस को जो टेक्निकली सपोर्ट देना का काम करता है Army ordinance crop, ठीक है ना। मतलब कहीं भी कुछ गन वगैरह पहुंचाना हो, सामान वगैरह पहुंचाना हो, कुछ भी, ठीक है ना, तो Army ordinance crop के थ्रू ही ये किया जाता है। और भाई लोग ध्यान रखना, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आता है, ठीक है, मतलब डायरेक्ट डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर ही ये आता है। जैसे आर्मी होता है वैसे ही ये होता है, ठीक है ना। काफ़ी सारा वैकेंसी है इसमें। चलिए बात करते हैं कि क्या क्या रिक्रूटमेंट, क्या क्या क्राइटेरिया है इसमें, सब कुछ डिटेल से देखते हैं, ठीक है। ये पहले बात करते हैं कि Army ordinance crop के अंदर क्या वैकेंसी निकला है। देखिए इसमें जो वैकेंसी है उसका नाम है मटेरियल असिस्टेंट, ठीक है। आपको साफ तौर पर ये दिख रहा होगा मटेरियल असिस्टेंट, जिसमें you are के लिए एक सौ इकहत्तर वैकेंसी है, ई डब्ल्यू एस के लिए बयालीस है, ओ बी सी के लिए एक सौ तेरह है, एस सी एस टी के लिए बासठ और इकतीस ये सब वैकेंसी है। टोटल वैकेंसी कुल मिलाकर चार एक नौ चार सौ उन्नीस वैकेंसी है इसमें, ठीक है। सैलरी के बारे में बताया गया है कि सैलरी जो आपको मिलने वाला है लेवल फाइव का सैलरी मिलना है। मतलब सोच सकते हो एक आर्मी का बंदा जो आर्मी का जॉब करता है, सोल्जर में जाता है, उसको लेवल थ्री या लेवल फोर, लेवल फोर नहीं लेवल थ्री का सैलरी मिलता है, ठीक है। ठीक प्रमोशन होकर उसको लेवल फाइव मिलता है, लेकिन ये डायरेक्टली लेवल फाइव का सैलरी दिया जा रहा है, मतलब काफ़ी अच्छा वैकेंसी है, ठीक है ना। इसके बारे में बात करते हैं कि कौन कौन से रीजन के कैंडिडेट्स कहाँ कहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और किन स्टेट का होना चाहिए। देखिए आर्मी में जैसे आपको पता है कि हर एक रीजन वाइज, मतलब eastern region, western region, northern, southern region, ठीक है ना, ये सब रीजन वाइज डिवाइड होता है। तो देखिए हर एक रीजन के लिए आपको पता है जिसमें रीजन में आपका जो है आता होगा तो आप अप्लाई करेंगे। जैसे ईस्टर्न रीजन में आसाम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, ये ईस्टर्न रीजन में पड़ता है, तो वहाँ के कैंडिडेट्स जो है आसाम, अरुणाचल और नागालैंड, मणिपुर के कैंडिडेट्स वो ईस्टर्न रीजन में अप्लाई करेंगे, उनका रिक्रूटमेंट भी वही होगा, ठीक है ना। वैकेंसी कहाँ कौन से रीजन पे कितना है ये इंपॉर्टेंट है। वैकेंसी देखिए ईस्टर्न रीजन के लिए सिर्फ दस वैकेंसी है, ठीक है। वेस्टर्न रीजन के लिए एक सौ बीस वैकेंसी है, नॉर्थर्न रीजन के लिए तेईस, सेंट्रल वेस्ट रीजन के लिए सबसे ज़्यादा वैकेंसी है जिसमें एक सौ पचासी वैकेंसी है, ठीक है। और ईस्टर्न रीजन के लिए छब्बीस वैकेंसी है जिसमें वेस्ट बंगाल, झारखंड और सिक्किम आता है। तो यही कैंडिडेट्स जो है अप्लाई करेंगे, इसी स्टेट के कैंडिडेट। एलिजिबिलिटी कंडीशन की हम बात करते हैं, मतलब आपका योग्यता क्या है। देखिए पहले बात करता हूँ सिटीजन ऑफ इंडिया, आप, आपके इंडिया के नागरिक होना चाहिए, नेपाल और भूटान, ठीक है। इंडिया, नेपाल, भूटान ये तीनों में से किसी में भी आप अगर आते हैं, किसी देश का भी आप नागरिक हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। इंडिया के हो तो कर सकते हो, नेपाल के हो तो कर सकते हो, भूटान के हो तो इसमें अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना। और उसके साथ ये सिर्फ जनरल कैंडिडेट्स के लिए है अठारह से सत्ताईस, S T S C O B C के लिए पाँच साल और तीन साल की गवर्नमेंट के द्वारा जो दिया जाता है रिलैक्सेशन वो भी मिलेगा, ठीक है। ये क्वालिफिकेशन की हम बात करें, इसमें क्वालिफिकेशन मिनिमम क्वालिफिकेशन जो चाहिए वो ग्रेजुएट होना चाहिए, ठीक है ना।
ग्रेजुएट से नीचे क्वालिफाई इसमें नहीं चलेगा। और देखिए ग्रेजुएशन आपने नहीं किया है तो आपने अगर डिप्लोमा किया है किसमें, मटेरियल मैनेजमेंट में, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और डिप्लोमा आपने किया है इंजीनियरिंग में in any discipline from a recognise institution, मतलब आपके पास ग्रेजुएशन है तब आप अप्लाई कर सकते हो। आपके पास इंजीनियरिंग है मतलब डिप्लोमा सिर्फ आपने किया है तब भी आप इसे अप्लाई कर सकते हो, चाहे वो को, कौन सा भी डिप्लोमा हो, सिविल हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, जो भी हो, ठीक है ना। लोग जैसे कि मैंने बताया गवर्नमेंट की तरफ से कितना जो है एज रिलैक्सेशन मिलता है, यहाँ पर देख सकते हो। एस टी एस सी के लिए पाँच साल मिला है, ओ बी सी के लिए तीन साल, पी डब्ल्यू वालों के लिए दस साल, P W D O B C वालों के लिए तेरह साल, P W D S T S C वालों के लिए पंद्रह साल, ठीक है। ये एज रिलैक्सेशन है। कि भाई लोग apply keisa karna है, अप्लाई करने के लिए सिर्फ ऑनलाइन मोड ही अप्लाई करना, ऑफलाइन इसमें अप्लाई मत करना, ऑफलाइन इसमें अप्लाई नहीं होगा और कोई अदर मोड पे भी ये नहीं होगा। यहाँ पर साफ तौर पर लिखा हुआ है only application will be accepted mandatory online registration by the applicants through different O T P authentication. देखिए आप जब ऑनलाइन आवेदन करेंगे उसमें क्या है, आपको चॉइस ऑफ एग्जाम सेंटर मांगेगा, ठीक है। लगभग पाँच छः एग्ज़ाम सेंटर के बारे में वहाँ पर दिया हुआ है। आपको एग्ज़ाम सेंटर के बारे में पूछेगा कि आपका एग्ज़ाम सेंटर आपको खुद चूज़ करके देना होगा, ठीक है। तो आप अगर जो भी एग्ज़ाम सेंटर पहले देते हैं तो फर्स्ट वो प्रेफरेंस रहेगा कि आपका जो है रिक्रूटमेंट या एग्ज़ाम वहीं पर हो, ठीक है ना। तो इस तरह से आप अपने सारे एग्ज़ाम सेंटर का नाम वहाँ पर आपको देना होगा, ठीक है। देखिए भाई लोग, हम लोग अब एग्ज़ाम के बारे में बात करते हैं कि इसमें एग्ज़ाम कितने मार्क का होगा, क्या होगा। देखिए सिलेबस यहाँ पर पूरा दिया हुआ है कि एग्ज़ाम आपका कैसे लिया जाएगा। देखिए जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग पचास क्वेश्चन आएंगे, पचास मार्क का, ठीक है। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड मतलब मैथमेटिक्स आपका पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, पच्चीस मार्क का, ठीक है। जनरल अवेयरनेस मतलब जी ए जिसे कहते हैं, पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, पच्चीस मार्क का। इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन ये पचास क्वेश्चन आएगा, पचास मार्क का, ठीक है। टोटल मिलाकर डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, डेढ़ सौ मार्क के, ठीक है ना। दो घंटा टाइम मिलेगा आपको। और ये ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। ऑब्जेक्टिव टाइप आपको पता है, एक क्वेश्चन रहता है उसका चार ऑप्शन रहता है, इसी तरह से ये एग्जाम होगा। एग्ज़ाम जो रहेगा वो इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में रहेगा, ठीक है। देखिए इसमें नेगेटिव मार्किंग है, जीरो पॉइंट टू फाइव जो है नेगेटिव मार्किंग है, मतलब चार गलत करने से आपका एक मार्क वहाँ पर कटेगा, ठीक है ना। ठीक है भाई लोग, सब कुछ इसके बारे में बता दिया, क्या क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। और किसी में डाउट है आपका कमेंट करो मेरे को, और लाइक कर देना भाई लोग, सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो। आपका भाई ऐसे ही वीडियो लाता रहेगा, ठीक है ना। चलिए जय हिंद।